Hello friends, welcome to my study fit channel. दोस्तों, प्रीवियस ईयर की जितने भी questions physical education competitive exams TGT, PGT, KVS, NVS, CLT में पूछे गए हैं, उन सभी क्वेश्चंस को आपके समक्ष प्रस्तुत कर रही हूँ। एंड दोस्तों, यदि आप इन सभी एग्जाम्स के सिलेबस के अकॉर्डिंग प्रिपरेशन करना चाहते हैं, मेरे चैनल पे सभी वीडियोज सिलेबस के अकॉर्डिंग है, उन सब वीडियोज को वॉच करके आप अपनी प्रिपरेशन को बेहतरीन बना सकते हैं। एंड दोस्तों, डेली बेसिस पे प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन सीरीज चलाए जा रहे हैं। दोस्तों, यह सीरीज नंबर 48 है। तो चलिए चलते हैं आज के प्रश्नों की श्रृंखला की तरफ। दोस्तों, फर्स्ट क्वेश्चन है कि शारीरिक शिक्षा और शिक्षा का साझा लक्ष्य कौन सा है? यानी शारीरिक शिक्षा और शिक्षा दोनों का एक ही मकसद इसमें कौन है? नाड़ी मांसपेशी का विकास, कि शारीरिक विकास, कि खेलों का विकास, कि मानसिक विकास। तो दोस्तों, यहाँ पे नाड़ी मांसपेशी का विकास, शारीरिक विकास, खेलों के विकास, ये तीन के तीनों ओनली वन शारीरिक शिक्षा के अंतर्गत आ जाएंगे। लेकिन मानसिक विकास जो है वो शारीरिक शिक्षा और शिक्षा दोनों का साझा लक्ष्य हो जाएगा। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शारीरिक शिक्षा के उद्देश्यों में नया दृष्टिकोण शामिल है। संज्ञानात्मक क्षेत्र, मनोचालक क्षेत्र, प्रभावी क्षेत्र, ये सभी। तो ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। यहाँ पे शारीरिक शिक्षा के उद्देश्यों में नया दृष्टिकोण, संज्ञानात्मक क्षेत्र, मनोचालक क्षेत्र, प्रभावी क्षेत्र, तीनों के तीनों शामिल हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्या बनाए रखने के लिए खेल प्रबंधन में प्रभावी बातचीत आवश्यक है? तो इसका ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा, गतिशीलता बनाए रखने के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सी अध्यापन पद्धति शारीरिक शिक्षा में सर्वश्रेष्ठ मानी जाती है? तो दोस्तों, प्रदर्शन विधि जो है शारीरिक शिक्षा में सर्वश्रेष्ठ मानी जाती है, ऑप्शन नंबर बी। शारीरिक शिक्षा की विभिन्न क्रियाओं के शिक्षण में प्रदर्शन विधि महत्वपूर्ण स्थान रखती है। इस विधि में अध्यापक शारीरिक क्रियाओं का संक्षिप्त वर्णन करके उन्हें विद्यार्थियों के सामने प्रत्यक्ष रूप से करके दिखाता है और प्रदर्शन जितना स्पष्ट और आकर्षक होगा, विद्यार्थी उतना उससे प्रभावित होंगे और उसमें शारीरिक क्रिया के प्रति रुचि उत्पन्न होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा उत्तम प्रस्तुति ढंग है? तो कौन सा उत्तम प्रस्तुति ढंग है दोस्तों? प्रदर्शन यानी करके दिखाना।
Option number A. Next question है, कक्षा प्रबंधन निर्भर करता है। किस पर निर्भर करता है? वित्त की उपलब्धता पर, कि पढ़ाने वाली विषय वस्तु के प्रकार पर, कि कक्षा में छात्रों की संस्था पर, कि संसाधनों की उपलब्धता पर। तो कक्षा प्रबंधन निर्भर करता है पढ़ाने वाली विषय वस्तु के प्रकार पर कि किस प्रकार का विषय वस्तु है। Option number B. Next question है, शिक्षण की प्रभावशीलता का निर्धारण किसके द्वारा किया जा सकता है? अच्छी विषय सामग्री की सख्त अनुशासन की छात्रों के लिए स्वतंत्रता की छात्रों पर प्रभाव। तो शिक्षक की प्रभावशीलता का निर्धारण दोस्तों शिक्षक का छात्रों पर कैसा प्रभाव पड़ रहा है उस पर निर्भर करता है। ऑप्शन नंबर सी, यानी उसकी अनुग्रहणशीलता द्वारा शिक्षक की प्रभावशीलता का निर्धारण किया जा सकता है छात्र की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शिक्षण विधियों की तुलना में शिक्षण तकनीक अधिक लचीली होती है और वे अलग-अलग होती हैं। ऑप्शन नंबर ए, शिक्षक से शिक्षक तक, यानी शिक्षण विधियों की तुलना में शिक्षण तकनीक अधिक लचीली होती है, प्रायः अलग-अलग शिक्षकों द्वारा अलग-अलग शिक्षण तकनीकी प्रयोग किया जाता है। जैसे कि दोस्तों मान लीजिए वो प्रदर्शन विधि ही बता रहा है तो दस टीचर हैं, दसों टीचर जब बताएंगे तो अपने अपने अनुसार सबका टेक्निक अलग-अलग होगा, तो वहाँ शिक्षक से शिक्षक तक अलग-अलग होगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, जर्मनी के महान शारीरिक शिक्षाविद जॉन बर्न-, बर्नार्ड बेसडो ने जिस स्कूल की स्थापना की थी उसका नाम है। तो दोस्तों यहाँ पे सही ऑप्शन हो जाएगा फिलेंथ्रोपियम, फिलेंथ्रोपिनम। जर्मनी के ऑप्शन नंबर सी, जर्मनी के आधुनिक शारीरिक शिक्षा के उद्गम स्रोत और जॉन बर्नार्ड बेसडो जो जर्मनी, जर्मनी में आधुनिक शारीरिक शिक्षा के पितामह भी कहे जाते हैं, के स्वच्छंद विचार थे कि वो सत्रह सौ चौहत्तर ईस्वी में बेसडो ने डेसू नामक स्थान पर जर्मनी में प्रकृतिवादी पाठशाला खोली जिसका नाम फिलेंथ्रोपिनम था और आधुनिक यूरोप में ऐसी संस्था अपने ढंग की प्रथम संस्था थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यदि कोई खिलाड़ी प्रशिक्षक की देखरेख में सीखे हुए कौशलों का अभ्यास करता है तो उसे क्या कहते हैं? तो यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, कोचिंग कहते हैं। यदि कोई खिलाड़ी प्रशिक्षक की देखरेख में सीखे हुए कौशलों का अभ्यास करता है तो उसे कोचिंग कहते हैं। प्रशिक्षक वह व्यक्ति होता है जो उन लोगों को अपना ज्ञान प्रदान करता है, उसे सिखाना चाहते, चाहते हैं या उसकी निपुणता का लाभ उठाना चाहते हैं।
प्रेशर ट्रेनिंग का आविष्कार किसने किया दोस्तों? इसका ऑप्शन नंबर डी विंटरबॉटम ने प्रेशर ट्रेनिंग का आविष्कार किया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शारीरिक शिक्षा शिक्षण के किस साधन द्वारा कल्पना शक्ति का विकास होता है? तो यहाँ पे दोस्तों ऑप्शन नंबर बी मॉडल सही हो जाएगा, क्योंकि किसी चीज का आप मॉडल देखते हैं तो आपको याद रहता है कि हाँ, कल्पना करते हैं उसके अनुसार कि हाँ वो ऐसा था, वो ऐसा था। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, तक्षशिला विश्वविद्यालय किस प्रशिक्षण के लिए अद्वितीय था? तो दोस्तों तक्षशिला विश्वविद्यालय में धनुर्विद्या का प्रशिक्षण अद्वितीय था, शिक्षा दी जाती थी। यह भारत में स्थापित विश्व का प्रथम विश्वविद्यालय था तक्षशिला विश्वविद्यालय, जिसकी स्थापना 700 ईसा पूर्व में किया गया था। तक्षशिला की विश्वविद्यालय की स्थापना 700 ईसा पूर्व में किया गया था और यह भारत में स्थापित विश्व का प्रथम विश्वविद्यालय था और इसमें धनुर्विद्या शिक्षा सबसे ज्यादा अद्वितीय प्रसिद्ध प्रसिद्ध था। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, Christian college of physical education Lucknow की स्थापना हुई थी। तो इसकी स्थापना हुआ था 1932 में अमेरिकन समाज द्वारा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्कूल गेम्स फेडरेशन की स्थापना भारत में हुई। तो दोस्तों भारत में खेलों को बढ़ावा देने के लिए स्कूल गेम्स फेडरेशन की स्थापना उन्नीस सौ चौवन में हुआ। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किस संस्था द्वारा व्यावसायिक शारीरिक शिक्षा के पाठ्यक्रमों को मान्यता दी जाती है? तो दोस्तों व्यावसायिक शारीरिक शिक्षा के पाठ्यक्रमों को मान्यता दी जाती है एनसीटीई द्वारा। एनसीटीई यानी कि national council of teaching education, राष्ट्रीय शिक्षक शिक्षा परिषद। ठीक है, यह व्यावसायिक शारीरिक शिक्षा के पाठ्यक्रमों को मान्यता इसके द्वारा दी जाती है। इसका मुख्यालय जयपुर राजस्थान में है, जिसकी स्थापना उन्नीस सौ पंचानवे में की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पेनी कप टेस्ट किसका मूल्यांकन करता है? तो दोस्तों पेनी कप टेस्ट जो है वो सामंजस्य यानी कोऑर्डिनेशन का मूल्यांकन करता है। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से किस परीक्षण का उपयोग मांसपेशियों की सहन शक्ति को मापने के लिए नहीं किया जाता है? तो दोस्तों यहाँ पे है सिटअप, फ्लेक्स आर्म हैंग, 12 मीटर दौड़, दौड़ना और चलना, दूर तक चलना। तो दोस्तों यहाँ पे मांसपेशियों की सहन शक्ति को मापने के लिए Sit up, flex arm hang, दूर तक चलना तीनों होगा, बट बारह मिनट यहाँ पे नहीं लिखा है, ये बारह मिनट है, मीटर है, तो बारह मीटर में बहुत ही कम दूरी होता है, इसमें आप किसी सहन शक्ति का मापन नहीं होता है। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि मैकडोनाल्ड फुटबॉल परीक्षण में शामिल है। तो दोस्तों मैकडोनाल्ड फुटबॉल परीक्षण में क्या किया जाता है कि बैकबोर्ड पर फुटबॉल को जमीन पर गिरे बिना मारा जाता है। ठीक है, ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। यह दोस्तों सामान्य फुटबॉल क्षमता जनरल सॉकर एबिलिटी टेस्ट परीक्षण है। यह सॉकर टेस्ट के अंतर्गत आता है, मैकडोनाल्ड सॉकर टेस्ट। एंड दोस्तों सॉकर टेस्ट के अंतर्गत और McDonald soccer test, Johansson soccer test and cross soccer test आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि शारीरिक शक्ति को मापने की सबसे आसान विधि जो सामान्यतः शारीरिक क्षमता परीक्षण को शाम, में शामिल होती है, तो इसमें क्या हो जाएगा? कुछ दूरी के लिए क्रिकेट बॉल फेंकना, कि हार्वर्ड स्टेप टेस्ट, की पुलअप व्यायाम, की कुछ विशेष भार उठाना। तो दोस्तों यहाँ पे क्या पूछा है कि शारीरिक शक्ति को मापने की सबसे आसान विधि, शक्ति की बात बोला है, यहाँ पे पुलअप हो जाएगा, पुलअप व्यायाम द्वारा। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि सहन शक्ति विकास की एक विधि के रूप में जिसमें गति या चाल पर पहले से योजना नहीं बनाई जाती है, इसलिए यह व्यक्ति पर छोड़ दिया जाता है कि वह आसपास के माहौल के अनुसार चाल बदले, तथा यह विधि हृदय और फेफड़ों की क्षमता बढ़ाती है, इसे कहते हैं। दोस्तों इस सभी लाइनों से आप समझ गए होंगे किसकी बात कर रहा है, चाल बदलने की बात कर रहा है, यानी स्पीड प्ले किसे बोला जाता है, और बिना पूर्व नियोजित ढंग से किया जाता है तो इसको हम फार्टलेक ट्रेनिंग मेथड प्रशिक्षण विधि कहते हैं। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, फार्टलेक प्रशिक्षण का संबंध है शक्ति, गति, दमखम, लचीलापन। किससे संबंध है दोस्तों? दमखम यानी सहन शक्ति से। ठीक है, फार्टलेक एक स्वीडिश शब्द है जिसका अर्थ होता है गति खेल यानी स्पीड प्ले। फार्टलेक प्रशिक्षण विधि का प्रयोग व्यक्ति की सहन क्षमता बढ़ाने के लिए और इस विधि में गति व स्थान पहले से नियोजित नहीं होता, बिना पूर्व नियोजित के किया जाता है। इसका निर्णय व्यक्तिगत होता है और खिलाड़ी अपनी गति पहाड़ियों, जंगल, कीचड़, घास के मैदान अर्थात स्थान के अनुरूप रखता है। इस प्रकार फार्टलेक प्रशिक्षण विधि द्वारा सहनशीलता या दमखम यानी इंडोरेंस को डेवलप परीक्षण का विकास किया जाता है, जिस इसकी खोज किया था गोस्टा होमलैंड ने उन्नीस सौ सैंतीस में। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, फार्टलेक शरीर में विकसित करता है किसको? तो यहाँ पे सहनशीलता हो जाएगा, option number B. Next question है दोस्तों, मानव शरीर में फार्टलेक विकसित होती है गति से, क्षमता से, ताकत से, चपलता से। तो यहाँ क्षमता से हो जाएगा यानी एंड्योरेंस से दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मांसपेशी सहन क्षमता का अर्थ है वह बल की मात्रा जो एक मांसपेशी डाल सकता है। बी है वह मांसपेशियों का थके बिना थोड़े समय के लिए काम करने की क्षमता। नो दोस्तों, सहन क्षमता में थोड़ा समय नहीं आता है, लंबी समय, लंबा समय आता है। सी है वह मांसपेशियों का थके बिना लंबे समय के लिए काम करने की क्षमता। हाँ दोस्तों, यही ऑप्शन सही ऑप्शन है कि मांसपेशी सहन क्षमता का अर्थ क्या है कि वह मांसपेशियों का थके बिना लंबे समय के लिए काम करने की क्षमता ही सहन शक्ति एंड्योरेंस कहलाता है। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि शटल रन से परखी जाती है, क्या परखा जाता है? विस्फोटक शक्ति, धावन कौशल, स्फूर्ति, गति सहन शक्ति। दोस्तों ऐसे तो शटल रन से स्पीड एंड एजिलिटी को मापा जाता है। एंड दोस्तों यहाँ पे सही ऑप्शन हो जाएगा गति सहन शक्ति, ऑप्शन नंबर बी। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रशिक्षण के दौरान थकान के आभास का कारण होता है। जैसा कि आप सबको पता है लैक्टिक एसिड के जम जाने से हम हमारे शरीर में प्रशिक्षण के दौरान थकान होता है। जैसे दोस्तों यदि पेशियों को कुछ समय तक निरंतर आकुंचन करना पड़ता है, कार्य करना पड़ता है, तो उनमें आकुंचन की क्षमता जो है वो धीरे-धीरे कम होने लगती है। अंततः क्या होता है कि लैक्टिक अम्ल के अधिक मात्रा में जमा होने के कारण इनमें आकुंचन नहीं हो पाता है और इसी को हम थकावट कहते हैं, फटीग कहते हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रशिक्षण अवधि में हमारे शरीर में कौन सा अम्ल बढ़ जाता है? तो लैक्टिक अम्ल। ठीक है, तो लैक्टिक अम्ल बढ़ जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यानी फ्लेक्सिबिलिटी क्या है? तो यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा गतिशीलता। जो हमारी गतिशीलता को बढ़ाता है वही आपका फ्लेक्सिबिलिटी होता है। दोस्तों जैसे कि लचीलापन क्रियाओं की श्रृंखला के माध्यम से एक संयुक्त क्रिया को संपन्न करने की क्षमता होती है। किसी भी क्रिया में पेशियों के दो समूह कार्य करते हैं, एक एगोनिस्ट यानी प्रोटागोनिस्टिक पेशी जिसके कारण क्रिया होती है, जो मुख्य भूमिका अदा करती है, जिसको एगोनिस्ट बोला जाता है। और एक क्रिया होती है जिसको उसके क्रियाओं के विरोध एवं लोचशीलता का निर्धारण करती है, जिसे एंटागोनिस्टिक पेशी कहा जाता है। जैसे कि दोस्तों आप अपने हैंड को फ्लेक्स कर रहे हैं, फ्लेक्शन कर रहे हैं, तो उसको फ्लेक्शन करने में यानी मोड़ने में मुख्य भूमिका हमारा बाइसेप्स निभा रहा है। तो यहाँ पे जो मुख्य भूमिका निभाता है उसको एंटागोनिस्टिक कहते हैं, और जो प्रतिरोध विपरीत गति में काम करता है उसको एंटागोनिस्टिक कहते हैं। जैसे कि हाथ को फ्लेक्शन करते समय हमारा मुख्य भूमिका निभा रहा है बाइसेप्स, तो इसको एंटागोनिस्टिक हो गया। विपरीत दिशा में कार्य कर रहा है ट्राइसेप्स, इसको एंटागोनिस्टिक पेशी कहेंगे। ठीक है दोस्तों, तो लचीलता के प्रशिक्षण का लक्ष्य होता है कि एंटागोनिस्टिक पेशी में सुधार लाना। लचीलापन खिलाड़ियों की तैयारी का एक महत्वपूर्ण भाग होता है। यह उनके अंदर हरकत चालों की सीमा को बढ़ाता है, जिससे उनका तकनीकी विकास संभव हो। साथ ही लचीलापन खिलाड़ियों की चोटों से भी बचाता है। लचीलापन हासिल करने के लिए अलग-अलग तकनीकी के वर्गों में बांटा जाता है, जैसे कि स्टैटिक, बैलिस्टिक, असिस्टेड मेथड, इन सबसे लचीलापन विकसित होता है। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। I hope कि सभी क्वेश्चंस आपको समझ में आए होंगे। एंड दोस्तों इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर किया कीजिए, एंड वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट में ज़रूर बताइए, और डेली बेसिस पर अपना प्रैक्टिस करते रहिए। पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे जो भी मैं नया वीडियो अपलोड करूंगी उसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहेगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।